हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Kalpesh Garg और इस विडियो में हम बात करने वाले हैं जीमेल का पासवर्ड रीसेट करने की। दोस्तों, ये मेरा इस सीरीज़ का पांचवा वीडियो है। चार वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। एक वीडियो में हमने पासवर्ड को गैस करके अपना पासवर्ड रिकवर किया था, मतलब पासवर्ड गैस करके जो पहला ऑप्शन आता है कि आप अंदाजे से कोई भी पासवर्ड डालिए, तो वो हमने डाला और हमारे मोबाइल पर नोटिफिकेशन आया, उससे हमने पासवर्ड रीसेट किया। दूसरे वीडियो में मैंने आपको दिखाया कि आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आया डायरेक्टली और वहाँ से आपने यस प्रेस किया और आपने पासवर्ड रीसेट किया। तीसरे वीडियो में हमने देखा कि उन्होंने हमारे मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस किया या कॉल किया और हमने हमारा पासवर्ड रीसेट किया। और चौथे वीडियो में हमने देखा कि उन्होंने मेरे ईमेल आईडी पर एक कोड भेजा, वो कोड मैंने डाला और हमने पासवर्ड रीसेट किया। अब इस पांचवें वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर इन चार तरीकों से भी हमारा काम नहीं हो पा रहा है तो हमें क्या करना है। तो चलिए यहाँ पर मैं गूगल अकाउंट चूजर पर क्लिक करता हूँ।
चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस लाल बटन को दबाएँ और नए डाले गए वीडियो की सबसे पहले जानकारी प्राप्त करने के लिए इस बेल आइकन को।
यहाँ पर मैं ऐड अकाउंट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं अपनी ईमेल आईडी सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे मैं नेक्स्ट करता हूँ। यहाँ पे पासवर्ड भूल गया हूँ तो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर मैं अपना ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर डाल देता हूँ, वही वाला। और ये कह रहा है कि पासवर्ड आपको जो याद है वो डालिए, इससे हमारा काम नहीं हो पा रहा है। अब ये कह रहा है कि फ़ोन पर नोटिफिकेशन भेजेंगे, ये इससे भी हमारा काम नहीं हो रहा है। अगर आपका एसएमएस भी नहीं आ रहा है, अगर आपके पास ईमेल भी नहीं आ रहा है, ये सारे काम हमने कर दिए। मैंने तो अपना पासवर्ड रीसेट करके बता दिया, अगर आपका अगर काम इससे नहीं हो पा रहा है तो अब आपके सामने एक ये चांस रहता है लास्ट वाला कि when did you create this Google account. तो दोस्तों ये जो है वो लास्ट तरीका है। दोस्तों किसी भी तरीके से अगर आपका अकाउंट यहाँ से रिकवर नहीं हो रहा है तो ये लास्ट तरीका है। ये तरीका आपका उन्हीं लोगों के लिए काम करेगा जिनके मोबाइल में ईमेल आईडी वर्किंग कंडीशन में है। दोस्तों बहुत से लोगों का ये होता है कि उनके मोबाइल में ईमेल आईडी डाला हुआ होता है, उनको ईमेल आते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन वो किसी और डिवाइस में अपने अकाउंट से लॉगिन नहीं कर पाते। आप समझ गए होंगे कि जब उन्होंने अपने मोबाइल में ईमेल आईडी डाला उसके बाद वो अपना पासवर्ड भूल गए और उन्होंने अपने मोबाइल में डाल रखा है, ईमेल उनको आ रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन वो किसी और डिवाइस में या कंप्यूटर में लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं या कहीं और अपना पासवर्ड यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। तो ये उन्हीं लोगों के लिए काम करेगा जिनके पास ईमेल कहीं भी आ रहे हैं, चाहे अपने कंप्यूटर में आ रहे हैं, चाहे आपके मोबाइल में आ रहे हैं। अगर ईमेल आपके पास आते हैं, अगर आप अपना ईमेल का अकाउंट खोल पा रहे हैं, ऑटो साइन इन कर रखा है आपने, तो ही ये काम करेगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि उसके लिए आपको क्या करना है। अगर आपने अपने मोबाइल में आपका ईमेल आईडी डाल रखा है तो सबसे पहले आपको आपका जीमेल अकाउंट ओपन करना है, क्योंकि यहाँ पर ये पूछ रहा है कि when did you create this Google account. तो अब गूगल अकाउंट कब क्रिएट किया था ये आपको बताना है। अब आपको याद तो होगा नहीं कि आपने कब क्रिएट किया था, तो उसका मैं आपको तरीका बता देता हूँ। आप अपने मोबाइल में अपना जीमेल खोलेंगे और जीमेल खोल के आप यहाँ पर सर्च करेंगे गूगल। अब यहाँ पर आपको गूगल के सारे ईमेल बता रहा है। देख सकते हैं कि मेरे पास जीमेल की तरफ से तीन मेल आए हैं और ये आए हैं, यहाँ पर उसकी डेट भी है ग्यारह बीस दो हज़ार पंद्रह। तो यहाँ से मैं ग्यारहवां महीना सिलेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि इसके पहले का मेरे पास कोई मेल नहीं है। तो शायद मुझे ये लगता है कि जीमेल की तरफ से जब मैंने अकाउंट बनाया था तो यही पहला मेल उन्होंने मुझे किया था। तो चलिए यहाँ से मैं नेक्स्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए, ये पासवर्ड रिसेट करने की विंडो हमारे सामने खुल गई है। यहाँ पर हम पासवर्ड बनाएंगे, नीचे पासवर्ड कंफर्म करेंगे और यहाँ से चेंज पासवर्ड कर देंगे। दोस्तों अगर ये सारे तरीके भी आप नहीं कर पा रहे हैं और आपका पासवर्ड इन सारे तरीकों से नहीं हो रहा है तो फिर लास्ट में एक ही रास्ता बचता है, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों इस पासवर्ड को रिसेट करने के चरणों में हमने पांच वीडियो देखे हैं। सबसे पहले वीडियो में हमने देखा कि यहाँ पर पहला ऑप्शन जो आता है, पहला कि आप कोई भी पासवर्ड का एक अनुमान लगाइए कि आपका पासवर्ड क्या हो सकता है, वो आप डालिए। अगर उससे आपका काम नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पर दूसरा तरीका ट्राई करेंगे। यहाँ पर आपके मोबाइल के अंदर वो एक नोटिफिकेशन भेजेगा। ये तरीका अगर आपका काम नहीं कर रहा है तो आप नेक्स्ट वाला तरीका काम में लीजिए कि आपके मोबाइल नंबर पर वो कॉल करेगा, कि आपके मोबाइल नंबर पर वो कॉल करेगा या मैसेज करेगा। ये भी अगर काम नहीं हो रहा है तो फिर आप नेक्स्ट करेंगे, आपने आपका ईमेल आईडी कब बनाया था वो डेट और ईयर आप यहाँ पर डालेंगे। अगर इससे भी आपका काम नहीं हो रहा है तो ये फाइनल रास्ता मैं आपको बता दूं कि we need some time to review your request. यहाँ पर आप अपना एक ईमेल आईडी छोड़ दीजिए, वो आपसे कांटेक्ट करेंगे और आप, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर ये आईडी और पासवर्ड आपका ही है तो डेफिनेटली आपको मिलेगा, गूगल आपकी हेल्प कर देगा। तो दोस्तों ये मेरा पूरा प्रयास था, मैंने स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल इसके अंदर दे दी है। अगर फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप नीचे कमेंट करके जरूर, मैं प्रयास करूंगा कि आपकी इस बारे में कोई मदद कर पाऊँ। तो अगर ये सारे वीडियो आपको अगर ये सारे वीडियो आपको अच्छे लगे हैं तो इनको लाइक करें और शेयर करें, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। आज तक के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।